अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज हम देखेंगे Kokani Dish Sarole की रेसिपी। kacchesarawle किस तरह से बनाए जाते हैं वो हम देखने वाले हैं। काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी इस रेसिपी के लिए, तो चलिए देखते हैं इस डिश को कैसे बनाते हैं।
Sarawle बनाने के लिए एक प्याली में हम डाल देंगे दो टेबलस्पून रवा और दो टेबलस्पून ही हम उसमें डाल देंगे मैदा। हम रवे और मैदे के मिक्स sarole बना रहे हैं। बस अब इस रवे और मैदे को मिक्स कर लेते हैं। जितना आप रवा लेंगे उतनी ही क्वांटिटी में मैदा लीजिए। मैं आपको थोड़ी सी ही क्वांटिटी में बना के बता रही हूँ। अब एक बर्तन लेंगे और ये जो हमने रवा और मैदा मिक्स कर रखा था उसमें का आधा हम इसमें डाल देंगे। नमक डालेंगे बस थोड़ा सा, इसे मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसे रोटी की तरह गूंद लेंगे। जिस तरह रोटी के लिए आटा गूंदा जाता है बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे गूंद लेना है। आप चाहो तो सिर्फ रवे के या सिर्फ मैदे के भी sarole बना सकते हो। हमने रवा और मैदा मिक्स लिया है। बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें जिस तरह से रोटी के लिए आटा गूंदा जाता है बिल्कुल उसी तरह से गूंद लेना है। देखिए हमने इसे मसल मसल कर गूंद लिया है इस तरह से। अब उसका एक बॉल बना देंगे और इसे हमें ढक कर आधे से एक घंटा फूलने के लिए रख देना है ताकि जो रवा है वो अंदर से अच्छी तरह से फूल जाए। तो बस अब हम इसे ढक कर एक घंटे के लिए रख देंगे और जो आधा रवा और मैदा बचा था उसके हम कलरफुल sarole बनाएंगे। तो इसमें से एक एक टेबलस्पून मैं दो डिश में डाल देती हूँ। हल्का सा नमक डालेंगे। अब एक डिश में हम डालेंगे Pink colour और दूसरी में डालेंगे Green colour. अगर आपके पास लिक्विड कलर ना हो तो जो पाउडर वाला कलर रहता है उसमें बस हल्का सा पानी घोलकर इसमें शामिल कीजिए। और बस अब इसे भी हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूंद लेंगे। जिस तरह से पहले हमने sarole का वाइट वाला आटा गूंदा था बिल्कुल उसी तरह इस आटे के हम कलरफुल sarole बनाएंगे। तो ये देखिए Pink colour का भी आटा जो है वो हमने गूंद लिया है। बस थोड़ा सा ही मैंने मिक्स किया है ताकि आपको समझ में आ जाए कि कलरफुल sarole कैसे बनाए जाते हैं। और अब जो हरा कलर हमने इसमें डाला है ग्रीन फूड कलर, उसको भी हम गूंद लेते हैं। बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे गूंद लेना है।
हम दोनों टाइप के Sarawle बना रहे हैं, वाइट भी और कलरफुल भी। तो ये देखिए हमारा ग्रीन वाला भी आटा जो है वो तैयार हो गया है। हमने तीन कलर का आटा गूंदा, एक एक में बिल्कुल भी कलर इस्तेमाल नहीं किया, वाइट, दूसरा ग्रीन और पिंक। अब इसे एक घंटे के लिए कवर करके हमने रख देना है ताकि ये फूल जाए। अब इसे बनाने के लिए यहाँ हमने Skewers लिए हैं जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है। मैंने बड़ी साइज़ के लिए हैं और अगर आपके पास बड़ी साइज़ के न हो तो जो मीडियम साइज़ के होते हैं उस पर भी आप बना सकते हो। ये देखिए इस तरह के, ये भी मार्केट में इजीली मिल जाते हैं। अगर ये दोनों भी ना हो तो आप प्लास्टिक के जो पतली साइज़ के स्ट्रॉ होते हैं ना, छोटे वाले, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए आटे को गूंदे हुए एक घंटा हो गया है, अच्छी तरह से फूल गया है। बस अब हम इसे हल्के से गूंद लेते हैं, बस दो मिनट, और फिर हम इसके Sarawle बना लेंगे। तो इस गूंदे हुए आटे में से हम थोड़ा सा हिस्सा लेंगे, इसे इस तरह से लंबा सा रोल करते हैं और इसकी हमें लोली बना लेनी है। तो मैंने ये चकला लिया है, आपके पास अगर कटिंग बोर्ड हो तो आप कटिंग बोर्ड पर भी इसकी लोली बना सकते हो। अब इसे कैसे बनाते हैं हम देखेंगे। बस इसे इस तरह से रख देना है और हथेली का जो निचला हिस्सा है ना उस पर हमें हल्का सा प्रेशर डालना है और उसे इस तरह से मसल लेना है, घस लेना है। बस हाथों को आगे पीछे कर लेना है। फिर इस तरह से ये जो लोली बोलते हैं ना वो बनकर तैयार हो जाती है। आटे का जो पतला सा लंबा सा रोल रेडी कर लेना है। ये देखिए इस तरह से इससे जो Sarawle हैं वो आसानी से बन जाते हैं। इतनी मैंने लोली बनाई है, बस आपको थोड़े से Sarawle बना के हम बता देंगे। अब इसे एक प्लेट में रख देते हैं। अब इस लोली को हम मैदे में डुबा लेंगे। कुछ लोग ऐसे भी बनाते हैं और कुछ लोग बस इसे मैदे में इस तरह से डुबा कर लेते हैं। इस तरह से करने से जो Sarawle हैं वो Skewers से इजीली निकल जाते हैं। आप चाहो तो बिना मैदे में डुबोए हुए भी बना सकते हो। तो मैंने एक Skewer लिया है। अब इस जो लोली जो हमने रेडी कर रखी है उसे इस तरह से Skewer पे फोल्ड करेंगे। नीचे की तरफ से हम स्टार्ट करेंगे और ऊपर की तरफ से इसे चिपका देना है। बस इसी तरह से हमें सारे Sarawle बना लेने हैं, आसानी के साथ बन जाते हैं। बस अगर आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए उसके बाद इसे बनाना बहुत ही आसान होता है। बस नीचे की तरफ से इसे लेंगे और ऊपर की तरफ से इसे चिपका देना है। Skewers पे एक ही साइज़ के पतले पतले से काफ़ी खूबसूरत Sarawle बनकर तैयार होते हैं। ये देखिए हमने पूरा Skewer भर के बनाया है, इसे एक तरफ रख देते हैं और दूसरे सरोलों को भी हम ऐसे ही बना देंगे। अब दूसरा Skewer लिया है हमने और इसे भी ऐसे ही बना देंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। अगर आपको ये तरीका डिफ़िकल्ट लगे तो हम आगे दूसरे तरीके से भी बना लेंगे।
इस तरह से बस एक बार प्रैक्टिस हो जाए तो ये बड़ी आसानी के साथ बन जाते हैं। अब दूसरा तरीका यह है कि कुछ लोग इस तरह से लोली को मसल लेते हैं और फिर इसके छोटे-छोटे टुकड़े तोड़ देते हैं और फिर इसे स्कूअर पे इस तरह से नीचे से ऊपर चिपका देना है। थोड़ा-थोड़ा सा ऐसे टुकड़ा तोड़ लेना है और स्कूअर पे इसे फोल्ड करते जाना है। आपको जो तरीका इजी लगे आप उस तरीके से बना सकते हो। मुझे पर्सनली जो पहला तरीका है इस तरह से जो फोल्ड करके बनाया जाता है वो इजी लगता है, क्योंकि इससे बहुत ही जल्दी से ये बन जाते हैं। सारे सरोलों को हम ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए, ये हमने तीन स्कूअर भर के बनाए हैं। अब हम उसे निकाल कर बताएंगे। हमने लोली को मैदे में डुबो कर लिया था, इससे ये आसानी के साथ निकल जाते हैं। देखिए, काफ़ी इजीली निकल जाते हैं। अगर आप उसे मैदे में डुबो कर नहीं लेते हो ऐसे ही, तो इस स्कूअर पे लपेटने के बाद दो से तीन मिनट इसे हवा खाने दीजिए और फिर निकालिए। अगर आप फ़ौरन निकालोगे तो वो चिपकने लग जाते हैं। तो ये देखिए, जो हमारे Sarawle हैं वाइट वाले, वो बनकर तैयार है। बस थोड़े से ही मैंने आपको बताया है ताकि आपको समझ में आ जाए कैसे बनाए जाते हैं। और अब जो ग्रीन और Pink colour का हमने आटा गूंदा था उसकी भी हमने लोली मसल ली है और उसके भी हम आपको Sarawle बता देते हैं। बस इसे भी Skewers पे ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। पहले लोग इसे झाड़ू के पीछे जो लकड़ियाँ होती है जिसे सिरकंड कहा जाता है उसे धोकर इस्तेमाल करके उस पे Sarawle बनाते थे और कुछ लोग जो छतरी की पतली वाली तारें होती है ना उस पर भी बनाते हैं। Skewers आजकल मार्केट में इजीली मिल जाते हैं, इसीलिए हमने आपको Skewers पे बनाकर बताया है ताकि हर किसी को बनाने में आसानी हो। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि आप चाहो तो स्ट्रॉ पर भी बना सकते हो, पर कोशिश करें कि स्ट्रॉ पतली साइज़ के ही इस्तेमाल करें। तो ये देखिए, हमने Green colour के भी Sarawle इसी तरह से Skewers पे फोल्ड कर लिए, लपेट लिए हैं। ये देखिए, हमारे दोनों कलर के जो Sarawle हैं वो बन गए हैं। बहुत ही आसान तरीका है ये इसे बनाने का। ये देखिए, Pink colour के भी हमने इसे सिरकंड से स्कूअर से निकाल दिए हैं।
और ये Green colour के भी Sarawle जो है वो हमारे बनकर तैयार है। कलरफुल Sarawle बहुत ही अच्छे लगते हैं। देखिए वाइट भी हमारे बन गए हैं। अब हम इसे धूप में सुखा देंगे और जब ये अच्छे से सूख जाए तब हम इन सारे Sarawle को मिक्स कर लेते हैं। अब हमने वाइट में ग्रीन डाला है और पिंक, आपको जो भी कलर के बनाने हों आप बना सकते हैं, येलो, ऑरेंज वगैरह। अब इसे मिक्स कर देते हैं और ये देखिए हमारे Sarawle जो है वो बनकर तैयार है। इसे अच्छी तरह से धूप में सुखाकर हमें स्टोर करके रखना है। और ये देखिए हमने वाइट वाले भी अलग से रखे हैं। कुछ लोगों को सिर्फ वाइट पसंद है, प्लेन वाइट, और कुछ लोगों को कलरफुल। ये देखिए, और ये दूसरे जो है वो कलरफुल हमने बनाए हैं। थोड़ी सी मेहनत लगती है बट बट जब आप इसे बनाओगे ना तो ये काफ़ी टेस्टी लगते हैं। ये देखिए हमारे Sarawle जो है वो बनकर तैयार है।
ये जो Sarawle है उसे आप अच्छी तरह से धूप दिखाइए और फिर इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखिए। ये साल भर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। और अगर आप चाहते हो तो आप इसे हल्का सा भून कर एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखिए, या बनाने से पहले बस इसे भून कर आपको बना लेना है। Sarawle कैसे पकाए जाते हैं इसकी रेसिपी आपको हमारे Channel पर मिल जाएगी। रेसिपी पसंद आती है तो ज़रूर ट्राई करना और हमारे Channel को SUBSCRIBE करना ना भूलें। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।